पुल्वामा में शहीद हुए जवानों के परिवार वालों को 5 करोड की मदद देंगे अक्षे कुमार जम्मू कश्मीर के पुल्वामा में CRP पर हुए आत्मगाती आतनकवादी हमले में 40 जवानों के शहीद हुने के बाड़ बॉलिवुड गम में है बॉलिवुड के सितारे शहीद जवानों के परिवार वालों को आर्फिक मदद देने में पीछे नहीं है अक्षे कुमार ने पुल्वाना हमले को बेहत कायराना कहा है बताया जा रहा है कि हमेशा देश के सिपाहियों के सपोर्ट में आवाज उठाने वाले अक्षे इस हमले में शहीद हुए जवानों के परिवारों के लिए 5 करोर रुपेदान देंगे इससे पहले पुलवामा आतंकी हमले को लेकर बॉलेवुड एक्टर अक्षे कुमार ने हमले में शहीद हुए जवानों के परिवार के मदद के लिए लोगों से डोनेशन की मांग की थी अक्षे कुमार ने शनिवार को एक ट्वीट करके लिखा है कि पुल्वामा एक ऐसा हाथसा है जिसे हम कभी नहीं भूल सकते हम सभी गुष्ट से में हैं और यह कुछ करने का वक्त है इसलिए अभी www.bherakavir.gov.in पर जाकर पुल्वामा के शहीदों के लिए कुछ दिनेट करें इसे अच्छा श्रद्दा अंजली देने और अपना समर्थन दिखाने का इससे कोई बेहतर तरीका नहीं है यही एक official site है प्लीच फेक site के शिकार नहीं बने जम्मू कश्मीर के पुल्वामा में 14 फरवरी हुए आतंग की हमले में तकरीबन 40 से भी ज्यादा सुरक्षाबल शहीद हो गए अक्षे कुमार ने ट्वीट के चरिय ओडियो भेजा था साथ ही कई भावुक होने वाली लाइन भी लिखी कहा कि हमें शहीदों के परिवार का साथ देना चाहिए हम उनका गम तो हलका नहीं कर सकते पर उनका ख्याल तो जरूर रख सकते हैं इससे पहले अमिताब बच्चन के बारे में कबर आई थी कि वेह पुल्वामा हमले में शहीद हुए जवानों के हर परिवार को पांच लाख रुपे का दान देंगे अमिताब के अलावा सल्मान की NGO भी इंग्यूनमन फाउंडेशन भी शहीद जवानों के परिवारों की मदद के लिए आगे आया है अक्षे इससे पहले नकसली हमले में शहीद हुए जवानों के परिवार वालों को भी लाखों रुपे का दान दे चुके हैं